नमस्कार, मैं ब्यूटी रॉय, आप सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है। सभी को जय श्री बालाजी महाराज। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है। आज श्रवण नक्षत्र है, वैधृति योग है और बव करण है। आज चंद्रमा रात्रि एक बजकर पचास मिनट तक मकर राशि में रहेंगे, उसके बाद kumb राशि में गोचर करेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज दक्षिण और पूर्व दिशा की यात्रा से लाभ उठाया जा सकता है। अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। वैदिक वास्तु शास्त्र के अनुसार जब किसी जमीन या पश्चिमी भाग या दक्षिणी भाग या फिर नैऋत्य कोण बढ़ा हुआ होता है तो इसे बढ़े हुए स्थान को कभी भी कवर्ड एरिया में शामिल नहीं करना चाहिए। यदि किसी जमीन का उत्तर या पूर्व का भाग बढ़ा हुआ हो तो उसे कवर्ड एरिया में शामिल किया जा सकता है। यदि दक्षिण पश्चिमी भाग को कवर्ड एरिया में शामिल कर लिया जाता है तो घर में तनाव बना रहता है। आज का सुविचार है, विश्वास वो ताकत है जो उजड़ी हुई जिंदगी में भी रोशनी भर देती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की कि कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष रूप से सावधानी रखने की जरूरत है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को आज अविवाहितों को कोई शुभ सूचना प्राप्ति होगी। आज के गोचर ग्रहों के अनुसार भाग्य का साथ है, नई योजनाओं पर काम होगा। किसी के साथ साझेदारी के बारे में चर्चा हो सकती है। सगाई संबंधों के मामलों में प्रगति होगी। वृषभ राशि वालों के लिए आज यह संभव है कि आपको उत्तर या पश्चिम दिशा से शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। सेहत में कुछ सुधार होने से राहत का अनुभव होगा। विरोधी और शत्रु पराजित हो सकेंगे। रुपए पैसों की सहूलियत बनी रहेगी। यात्रा से लाभ होगा। मिथुन राशि वालों के लिए आज दिन अच्छा है, लेकिन बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता, इसलिए आज लाभ की स्थिति का बनना शायद संभव नहीं हो पाए। बिजनेस या सर्विस में कोई नई बात सामने आएगी। अपने प्रयासों में तेजी लाए। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही ठीक नहीं कही जाएगी। कर्क राशि वालों के लिए आज यदि कोई बिजनेस एग्रीमेंट करना चाहते हैं तो आज नहीं करें, क्योंकि भाग्य में अवरोध होने से मन अशांत बना रहेगा। जो कुछ आपने सोच रखा है उसका उल्टा होने की आशंका बन रही है। चित्त में उताव हो सकता है, यात्रा ना करें। सिंह राशि वालों के लिए आज चंद्रमा की अनुकूलता का लाभ मिल सकेगा। अनावश्यक चिंताओं से कुछ हद तक छुटकारा मिल जाने से राहत का अनुभव कर सकेंगे। दैनिक क्रियाकलापों से मन प्रसन्न रहेगा। कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है।
कन्या राशि वालों के लिए आज स्थायी संबंधों के मामलों में आज कोई विशेष खुशी की बात सामने आएगी। प्रॉपर्टी की खरीद की चर्चा हो सकती है। कार्यस्थल पर जिम्मेदारी में बढ़ोतरी होगी, लेकिन इसके साथ ही आपको कई विशेष सहूलियतें भी मिल सकती है। तुला राशि वालों के लिए आज कुटुंबजनों से कोई विवाद उत्पन्न हो सकता है, इसलिए शांत चित्त रहकर अपना काम करते रहे। विवादों से दूर रहने का प्रयास करें, जिससे उत्तम फल आपको मिल सकता है। आज का दिन अच्छा परिणाम देने वाला है। शाम तक शुभ समाचारों की प्राप्ति हो सकती है। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज यात्रा के लिए दिन अच्छा है। बिजनेस यात्रा भी की जा सकती है। अच्छे समय का लाभ उठाए। घुटनों में दर्द की शिकायत हो सकती है। यात्रा ठीक नहीं होगी। परिवार के किसी सदस्य को शारीरिक परेशानी हो सकती है। धनु राशि वालों के लिए हालांकि आज दोपहर बाद आपको कुछ राहत का अनुभव होगा। आमतौर पर जब दूसरे घर का चंद्रमा होता है तो वो परिश्रम से लाभ देता है, इसलिए सुबह से ही अपने काम में लग जाने से अंततः प्रॉफिट में रहेंगे। मकर राशि वालों के लिए आज यात्राओं के कारण बिजनेस प्रभावित होने की आशंका बन रही है। किसी से अचानक सहयोग मिल जाने से मन में प्रसन्नता का संचार होगा। गोचर का चंद्रमा बहुत अच्छे स्थान पर नहीं होने से मनोबल में गिरावट हो सकती है। kumb राशि वालों के लिए आज साधारण कार्यों के लिए भी अतिरिक्त परिश्रम की आवश्यकता रहेगी। मांगलिक कार्यों में उपस्थिति के कारण खर्च में बढ़ोतरी हो सकती है। घबराने की आवश्यकता नहीं है, कुछ हद तक आपको कुछ नया करने का अवसर मिल सकता है। मीन राशि वालों के लिए आज ग्रहों की चाल के आधार पर कहा जा सकता है कि आज का दिन काफी हद तक आपके लिए शुभ रह सकता है। बेकार की चिंताओं में समय नष्ट नहीं करें। जो कुछ करना चाह रहे हैं उसे धरातल पर करें तो सफलता की आशा रखी जा सकती है। फिलहाल ये था आज का राशिफल। ऐसे ही राशिफल से जुड़े अगर आपके मन में कोई सवाल या जवाब है तो आप हमें कमेंट करके लिख सकते हैं। तब तक के लिए देखते रहे PunjabKesari.com.